So hello friends and welcome to OverTake Wheelz. आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ nissan magnite ये जो बेस मॉडल है इसमें कुछ कुछ कमियां जो हैं कॉस्ट कटिंग जहाँ पे की गई है उसके बारे में मैं बात करने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि कंपनी जो प्राइस पे आपको ये गाड़ी दे रही है तो क्या इसमें जो कॉस्ट कटिंग है वो आप बेयर कर सकते हैं या आपको दूसरे कॉम्पिटिशन्स की तरफ जाना चाहिए या तो एक एसयूवी की जगह एक प्रीमियम हैचबैक के ही तरफ चले जाना चाहिए। मतलब जो कॉस्ट कटिंग की चीज़ें हैं इसमें उसको निगलेक्ट कर देना चाहिए, क्योंकि ऑब्वियसली बात है अगर एसयूवी मिल रही है आपको इस प्राइस पॉइंट पर तो कहीं ना कहीं कॉस्ट कटिंग्स की गई होंगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और अगर पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जैसी आपकी श्रद्धा हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कुछ पॉइंट्स इंटीरियर के मैं बता देता हूँ क्योंकि अभी हम लोग इंटीरियर में ही हैं। तो सबसे पहला फिट एंड फिनिश का इशू आपको देखने के लिए मिलने वाला है। फॉर एग्जाम्पल जो यहाँ पे आप लोगों को पैनल गैप देखने के लिए मिल रहा है, उसके बाद सेम अगर वहाँ पे भी पैनल गैप है, फिर ये जो यहाँ पे पैनल गैप है अगर आप देखें तो ये यहाँ पे थोड़ा सा कम है, ये डैशबोर्ड का है बेसिकली, तो यहाँ पे ये पैनल गैप थोड़ा सा कम है एग्जैक्टली जैसे यहाँ देखिए यहाँ पे नहीं है, ऐसी फिट फिनिश होनी चाहिए। बट हाँ, अब जिस प्राइस पॉइंट पे अब क्या किया जा सकता है, कहीं ना कहीं कटिंग तो की ही जाएगी। ये जो पैनल गैप है अगर आप देखें कंसिस्टेंट वहां तक जाते तक में बढ़ जाता है। एक और इशू जो है इसमें मैं दिखाता हूँ आप लोगों को, इसको खोलने में ये देख रहे हैं आप, ये टाइट है काफी, ऐसे खुलता नहीं है। और अगर इसको आप कोशिश करते हैं हाथ से खोलने की, ये देखिए ऐसा लगता है कि ये टूट सा जाएगा, इस वजह से इसको हमेशा ऐसे करके खोलना पड़ता है। और इसमें काफी लोड भी है, मतलब इस पे कुछ सामान नहीं है, ये सिर्फ कागज रखे गए हैं, मुश्किल से 200-300 ग्राम के होंगे, लैमिनेटेड कागज वगैरह थोड़े बहुत। तो इसका खुद का वेट जो ये चीज है ये इतनी भारी है कि ऐसे आता है तो एकदम ऐसे ये गिर सा जाता है ऐसे। और अंदर की तरफ इसमें एक इशू है कि जब गाड़ी चलती है तो यहाँ से आपको रैटलिंग नॉइज काफी सुनने को मिलेगी। अगर आप यहाँ हाथ रख लेते हैं तो वो बंद हो जाती है, नहीं तो शुरू हो जाती है। उसका रीजन है कि यहाँ पे आप लोगों को नीचे की तरफ मैं दिखाता हूँ, ये जो स्क्रू मिलता है और एक और कहीं पे नीचे ही इसके कहीं स्क्रू लगा हुआ है जिससे ये डैशबोर्ड, मतलब कि ये जो ग्लव बॉक्स है ये डैशबोर्ड से अटैच्ड है। तो एक स्क्रू की वजह से इसको अटैच करने की वजह से यहाँ रैटलिंग नॉइज देखने को मिलती है। जब भी गाड़ी सर्विस में जाती है तो ये मैं करवाता हूँ, आपके पास भी है तो आपको पता होगा, कमेंट करिएगा। तो इसको सर्विस में जब भी देता हूँ तो एक स्क्रू जो इसके अंदर है वो हमेशा टाइट करना पड़ता है, तब ये नॉइज जाती है, लेकिन फिर हज़ार दो हज़ार किलोमीटर पे वापस आ जाती है फिर से वही आवाज़। अब उतने से हर हज़ार पाँच सौ किलोमीटर पे दो हज़ार पे कौन बार बार सर्विस सर्विस सेंटर जाता रहेगा इसको सही करवाने के लिए। सेकेंड की बात अब बात कर लेते हैं। दूसरा सबसे बड़ा इशू जो एक मुझे लगता है, दूसरा तीसरा जो भी पॉइंट होगा याद नहीं, एक पॉइंट और है, मतलब सबसे बड़ा इशू इसके स्टेयरिंग को लेके, जो मैंने वीडियोस पहले भी बनाई है, अगर आपने देखी हो नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हैं, चैनल पे नीचे होंगी या यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं nissan magnite steering issues, वो वीडियो आपको देखने के लिए मिल जाएगी।
तो उसमें क्या है, गाड़ी का स्टेयरिंग जब आप एक्सट्रीम राइट और एक्सट्रीम लेफ्ट कर देते हैं तब अपने आप ऑटो सेंटर होता है, और अगर आप इसको डायरेक्टली लेके गाड़ी को आगे बढ़ते हैं, चलते हैं, चलाते हैं तो ऑटो सेंटर नहीं होता है अगर आप इसको एक बार लेफ्ट राइट नहीं करेंगे तो। ये एक बड़ा इशू है। वैगनार में जैसे आपने देखा होगा कि इधर अगर स्टेयरिंग मुड़ा है, गाड़ी चलती जा रही है तो ऑटो सेंटर नहीं होती है। एग्जैक्टली वही इशू यहाँ पे भी आपको देखने के लिए मिलने वाला है। एक बार लेफ्ट राइट हो जाएगा तब सही हो जाता है। तो ये थोड़ा कंफ्यूजिंग रहता है कभी कभी, गाड़ी को समझना पड़ता है कि कब ये ऑटो सेंटर होगा नहीं होगा। अगर ऑटो सेंटर होने के स्थिति में आ जाता है तो काफी लाइट हो जाता है स्टेयरिंग, नहीं रहता है तो काफी वेट अब भारी टाइप का लगता है। ये एक इशू है, स्टेयरिंग अपने मन पे चलता है। एक थोड़ा सा आप कह सकते हो इशू इसके स्विचेस को लेके, ये हमेशा कई बार ये इशू क्रिएट करती है। फॉर एग्जांपल अभी कर रही है, मैं इसको लाइव ही दिखा देता हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पे जब आप देखेंगे, ये है जैसे कि मीटर, यहाँ दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए मैंने यहाँ से इसको किया विंडोज लॉक्ड अनलॉक्ड, ठीक है। अब इसको मैं बार बार कोशिश कर रहा हूँ बट ये अनलॉक्ड अनलॉक्ड ही रह जा रही है। ये यहाँ से मैं बटन को पूरा प्रेस कर रहा हूँ बट ये यहाँ पे देखेंगे आप अनलॉक रह जा रही है लॉक करने पे भी। तो इसको बहुत ऐसे टाइट प्रेस करना पड़ता है तब जाके विंडोज लॉक के ऊपर आती है अनलॉक्ड से। अभी भी आप देख रहे हैं इशू है अनलॉक्ड ही है, अब लॉक हुआ है बहुत टाइट करने के बाद। और बाकी स्विचेस वगैरह तो ठीक है। हाँ एक चीज़ अच्छी भी है कि अब जैसे यहाँ पे पूरी आपको पैडिंग मिल जाती है, आम गाड़ियों में ये देखने के लिए नहीं मिलती है, नीचे तक एकदम दी गई है ये पैडिंग तो आप लोगों को, तो ये काफ़ी अच्छी है। जब आपको स्टेयरिंग पकड़ के चलाना रहता है तब अच्छा काम कर देती है। और बाकी पावर विंडोज भी आपको चारों दी गई हैं, वहाँ कोई इशू नहीं है। तो थोड़ा बहुत इंटीरियर में आपको मतलब क्वालिटी इश्यूज देखने के लिए मिलेंगे। हाँ सीट्स में भी वाइब्रेशन है, जैसे कि तो इंजन का वाइब्रेशन है तो मतलब सीट्स भी आपकी हिलती हैं। मैं दिखाऊं तो ये देखिए आप, अगर उस पर आप बैठेंगे तो थोड़ी सी हिलती टाइप की तो है ये सीट्स, हाँ, लेकिन ये कह सकते हैं कि ऑटो एडजस्टेबल ये सब दिया गया आप लोगों को, हेडरेस्ट एडजस्टेबल वगैरह, पीछे भी एडजस्टेबल तो देखने के लिए मिल जाता है। तो ये था एक इशू। अब आते हैं एक मेजर इशू, वो है इंजन में भी, कि अब जैसे हज़ार सीसी है तो अगर आप लेते हैं स्विफ्ट वगैरह पे जा रहे हैं 1.2 से इस पे आने की कोशिश कर रहे हैं तो हज़ार सीसी है, ये बात ध्यान में रखिएगा। सिटी में चलाने में ट्रैफिक में आपको काफ़ी दिक्कतें आने वाली हैं, लेकिन अगर हाईवे पे जाते हैं कांस्टेंट स्पीड पे चलती है तो कोई दिक्कत देखने के लिए नहीं मिलती है। अब माइलेज का भी एक इशू आप समझ सकते हो, मैं दिखाई देता हूँ आपको माइलेज। आप ओके, आपको माइलेज अगर दिखाऊं तो कितना है, ये देखिए छः किलोमीटर पर लीटर का अभी मुझको ये सिटी में माइलेज मिल रहा है। अब ये जस्ट अभी अभी फ्यूल अप करवाया है मैंने अभी बस एक डेढ़ घंटे पहले, और उसके बाद से गाड़ी कितनी चली है, उसके बाद मैंने ज़ीरो किया था तो मैं दिखा देता हूँ आपको। उसके बाद से गाड़ी चार किलोमीटर चली है। तो बहुत ट्रैफिक जाम में बेसिकली गाड़ी खड़ी थी दो ढाई घंटे, अभी भी एक घंटे से यहाँ पे खड़े खड़े स्टार्ट है, इस वजह से छः का दिख रहा है। बट वैसे नॉर्मल माइलेज जो है गाड़ी का वो आप एक्सपेक्ट करके चलिए कि आपको दस से ऊपर गर्मी में नहीं मिलने वाला है। एक साल हो रहे हैं अप्रॉक्स गाड़ी को रखे हुए, मैं बता रहा हूँ तब आपको कि एक साल के एक्सपीरियंस में मैं बताऊं अगर, तो गर्मी में आपको एसी चलाते हैं जब, तो एसी के साथ आपको 10 से ऊपर माइलेज नहीं मिलेगा। ठंडियों में मुझे ये 11-12 तक का माइलेज एक्सट्रैक्ट करके मिल जाता है। इससे ये सिटी का है। अब अगर हाईवे पे गर्मी में एसी के साथ देखें तो साढ़े चौदह पंद्रह तक का, और अगर बिना एसी के मतलब ठंडियों में हाईवे पे, तब वहाँ पे आपको 16-17 का माइलेज देखने के लिए मिल जाता है। एक इसका टैंक टू टैंक माइलेज भी किया गया था, तो उसकी वीडियो भी देखना चाहते हैं तो आप जाके देख सकते हैं। तो टैंक टू टैंक में भी आप लोगों को साढ़े सोलह का माइलेज गाड़ी ने दिखाया था, बट टैंक टू टैंक के मेथड से 14 का वो निकला था, जो मैं आपको क्लेम करके बता रहा हूँ। तो यही कुछ कुछ इश्यूज हैं गाड़ी के अंदर, कुछ कॉस्ट कटिंग वाली चीजें हैं। अब जैसे ये बेस मॉडल है, यहाँ पे आप लोगों को चलिए ये जगह तो दे दी गई है अगर आप म्यूजिक सिस्टम लगवाना चाहते हैं तो। सो थोड़ी बहुत कॉस्ट कटिंग की चीजें, हाँ ये सब अच्छे हैं, यहाँ पे कोई इशूज नहीं है, पैनल गैप नहीं है, यहाँ पे कोई सेंटर कंसोल में कोई इशू नहीं है। गियर में थोड़ा सा है, वो तो हर गाड़ी में होता ही है कि रिवर्स नहीं लगता है जल्दी, तो वहाँ थोड़ा सा दिक्कत आती है कभी कभार, बट that is manageable. तो हाँ, जितनी मेजर इश्यूज मुझे लगे वो मैंने आपको बता दी है। बाकी हाँ, एक बूट का भी इशू ये है कि अब जैसे इसमें ऑटो बूट मतलब लॉक वगैरह नहीं होता, सेंट्रल लॉकिंग वगैरह नहीं है, तो अगर मैंने इसको यहाँ से खोल दिया, अब यहाँ पे बन के डिपिक्ट नहीं करता, ये बताता नहीं है कि बूट अनलॉक्ड है कि लॉक्ड है। ये चीज़ एटलीस्ट आ जानी चाहिए थी, जैसे कि विंडोज़ का आपको बता देता है ये विंडोज़ लॉक्ड अनलॉक्ड है, देखिए फिर वही इशू आया, लॉक करने में दो बार प्रेस करना पड़ा, तो उस तरह ये नहीं बताता है। हाँ, हालांकि डिफॉगर दिया गया है यहाँ पे आप लोगों को, ये जल रहा है जैसे कि ये सेंटर आपका हैजार्ड लैम्प के लिए दिया गया है। अब यहाँ अगर मैं इसको लॉक करता हूँ तो क्लिक की बस साउंड टाइप की आती है, बताता नहीं है लॉक हुआ है कि नहीं हुआ है। तो ये भी एक इश्यू आप लोगों को फेस होने वाला है कि अगर आपको आदत नहीं है, यूज टू नहीं है, तो आपको बार बार जब आप गाड़ी के बाहर जाते हैं लॉक करके गाड़ी को, तो आप लोगों को पीछे की सीट जो है अपने मैनुअली मतलब कि बूट को चेक करना पड़ेगा कि हाँ ये लॉक हो चुकी है कि नहीं हुई है। कई बार मेरे साथ ये इंस्टेंस हुआ है कि इसको चेक नहीं किया मैंने बूट को और रात भर बूट खुली रह गई थी। बाकी इतनी चीज़ें, बाकी रूफ वगैरह की बात करें और इसकी बात करें टिकट होल्डर वगैरह, हर चीज़ यहाँ पे परफेक्ट टॉप नॉच दी गई है। बस जितने इश्यूज मुझे हल्के फुल्के लगे वो मैंने बता दिया है। और सर्विस रिलेटेड अगर आप पूछते हैं तो सर्विसिंग काफ़ी अच्छी है इनकी। तो एक एसी रिलेटेड इशू आया था जिसके ऊपर मैं वीडियो डाल दूंगा, टाइम मिलता है तो, वो अभी नहीं डलेगी, बाद में थोड़ा एक हफ्ते बाद में भी। तो उसमें क्या हुआ था कि गाड़ी खड़ी खड़ी थी तो चूहे गाड़ी के अंदर घुस गए थे, जिसकी वजह से गाड़ी में आप कह सकते हैं कि एसी वेंट्स जो हैं वो कट गया था अंदर का, मतलब कि उसमें जो जाली वगैरह लगी रहती है, एयर फिल्टर वगैरह एसी के, वो सब कट पिट गए थे और अंदर मतलब चूहे घुस गए थे और कचरा वगैरह जाम हो गया था। तो उस चीज़ को सही करने के लिए एस्टिमेट मुझे पैंतीस सौ तीन हज़ार का बताया गया था, और डैशबोर्ड खोलने का खर्चा भी बताया गया था तीन हज़ार। मैंने कहा आप क्या ही कर सकते हैं, वो वारंटी में जाएगा नहीं because चूहों ने काटा था। बट एंड में सर्विस सेंटर वालों ने उस चीज़ को एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट साफ सफाई करके दे दिया था, क्योंकि उसमें कुछ रिप्लेस नहीं होना था, कचरा बहुत फंस गया था तो उसको साफ कर दिया और वो जो जाली थी वो तो कट गई तो वो सही हो नहीं सकती।
तो वो चीज़ बस उसको टेम्प्रेरी फिक्स करके फ्री ऑफ कॉस्ट मतलब काम करके दे दिया था। और जब भी मैंने सर्विस भी करवाई है तो मैक्स दो से ढाई घंटे के अंदर गाड़ी मिल जाती है, जबकि इतना रश रहता है वहाँ पे तब भी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। अगर आप लोगों को कोई और वीडियो चाहिए, for example tank to tank mileage की सिटी में अगर वीडियो चाहिए जो मैंने सोची भी है बनाने की, तो बताइएगा, उसके ऊपर भी एक वीडियो बना के आप लोगों को मिल जाएगी। Thank you.